लखीमपूर खेरी जिले में फिर फूटा कोरोना बाम आपको बता दे कि लखीमपूर में लगातार मरीजों की संख्या में जाफा होना शुरू हो गया है लगीमपूर खेरी में पाच और मिले है कुरोना पॉस्टिव मरीद अलाकि लगीमपूर पहले ग्रीन जोन में शामिल था लेकिन बाहर से आए मुंबाई से कुछ यूबस की वज़ा से ग्रीन जोन से औरन्जोन में तब्दील हो गया लखीमपूर खीरी हलाकि लगातार अब लखीमपूर में करोना मरीजों की संक्या में इदाफा हो रहा है और इसी खबर पर जादा जानकारी के साथ लखीमपूर से मारे संबादाता आमिर रजाम से लाइफ जूचुके हैं आमेर लगा था लखेमपूर में कोरोना फो nights कि संक्या में इभाफ़ा रहा है हलाकि पहले लखेमपूर ओन में शामिल था लेकिन जिस स्थीके से परवाशी मस्दूरों को लखेमपूर आना शुरू हुआता तो कि यहां पर कुछ ना कुछ खत्रा हो सकता वही जो अन्देशा था यहां पर सच साबित हो रहा है और लखीमपुर में जिस तरीके से पहले नौ परवासी मजदूरों को एकदम पाजिटिव रिपोर्ट आई उसके बाद आचानक यह हुआ था कि जो अन्देशा थी वहां पर और बढ़ेगा और यहीं हुआ कि फिर एक पाच जो परवासी मजदूर थे उनको करोना पाश्टिव रिपोर्ट आये जिसके पाद एक जिले में अजीव एक भाय का महर बन गया क्योंकि ग्रीन जोन हुक्की में होने की वज़े से यहां पर लोग तमान तरिके के स्वलगा ले रहते हैं आमिर जिस जन जगा से यह जो प्रवासी मजदूर क्या ने पहले क्वारेंटाइन किया गया था जी जी अभी नौव करणटाइन जो पाज़िटी रिपोर्ट आये ती उसी में से यह तीन लोग थे जो निगासन तहसील के थे इनको करणटाइन किया गया था इनकी रिपोर्ट आई तो वह लोग तीन लोग वो शामिले इसके लाग दो फूल बहेड बलाक के जो लोग है उनको करणटाइन किया गया था उनकी जो रिपोर्ट आई वो दो रिपोर्ट आई है तो लेहाद़ ये कहा जा सकता है जिले में दो तहस्रीले इसवक्त तहस्री है जहां पर करोना पाज़्टियू के इस वक्रमरीद मौझूद है जो संख्ष्या पाज़िए 3 जमाति ते प्रवाद के लवाए एक डॉक्टर का है जो लखनों से जोड़ा गया था तो तो फूल मिलाकर यहां पर प्रवाद के लिए आपको बहुत बहुत धन्यबाद और लगातार कोरोना वरीजों की संख्या में लकीमपूर में इदाफा हो रहा है आपको बता दे कि जो प्रवाजी मज़्दूर है उनकी मज़द से कही ना कहीं यह आकला बढ़ता जा रहा है पांच करोना पॉस्तिफ व खांच करोना भांच करोना वाज।